Ram Mandir को यही लोग हैं ना जो लोग बोलते थे कि रामलला हम आएंगे, मंदिर वहीं बनाएंगे, तारीख नहीं बताएंगे। ये लोग टॉन्ट करते थे, तंज कसते थे। आज क्या हुआ? आज भाजपाइयों ने बोला कि रामलला हम आएंगे, मंदिर वहीं बनाएंगे और तारीख भी बताएंगे।
Sharad Pawar ने कहा है कि जो Ram Mandir इस वक्त बन रहा है उस पर उनका बयान आया है। पूरी जो दुनिया की नज़र अगर कहें तो वो Ayodhya में Ram Mandir पर है, लेकिन Sharad Pawar ये कह रहे हैं कि किसी को लगता है कि Ram Mandir बनवाने से कोरोना वायरस ख़त्म हो जाएगा। उन्होंने ये तंज कसा प्रधानमंत्री Narendra Modi पर, लेकिन उमा भारती ने इस पर पलटवार करते हुए कहा है कि ये प्रधानमंत्री Narendra Modi पर नहीं है, ये श्री राम पर है। आप क्या से सोचते हैं?
देखिए, मैं आपसे एक बात बताना चाहता हूँ कि इन्होंने बोला कि Ram Mandir बनने से कोरोना नहीं खत्म होगा। आपको हम एक बात बताएंगे, भाजपा का चुनावी विजन नहीं था Ram Mandir पहले। 1989 में जो राम जी के लिए राम रथ यात्रा निकला था, जिसके सारथी थे Narendra भाई Modi और जिसके सर्वे सर्वा लाल कृष्ण आडवाणी जी थे, जो आज भाजपा के मार्गदर्शन मंडल में हैं, ये उनका सपना था। और उस समय के ये बात 25 सितंबर 1990 की है, जब राम रा, राम रथ यात्रा को गुजरात के सोमनाथ मंदिर से, और गुजरात के सोमनाथ मंदिर को क्यों चुना गया था राम रथ यात्रा के लिए, आपको याद होगा देश में तमाम क्रांता हुए जो उन्होंने सोमनाथ मंदिर को बार-बार तोड़ा, और उस सोमनाथ मंदिर को जो उन्होंने तोड़ा था उस वजह से वहां से शुरुआत किया गया था और बोला गया था कि राम रथ यात्रा जो है सोमनाथ गुजरात से शुरुआत होगा और Ayodhya में जाकर खत्म होगा। और उसके रणनीतिकार थे Narendra दामोदर दास Modi. उस समय Narendra दामोदर दास Modi संगठन महामंत्री थे भाजपा के। उसके बाद से लेकर आज तक अगर हम लोग कोरोना काल का बात करें, 11 लाख अभी तक के लोग हैं, जिसमें कि 3 लाख समथिंग लोग अभी भी पॉजिटिव केसेस में है, 7 लाख से ज़्यादा लोगों का इलाज संभव हो चुका है। अगर Narendra Modi देश के आज प्रधानमंत्री नहीं रहते तो आज लाखों की संख्या में यहाँ पर लोगों की मृत्यु हो चुकी होती। और इसका उदाहरण है कि अमेरिका जैसा शक्तिशाली और प्रभावशाली देश अपने यहाँ कोरोना से मृत्यु को कंट्रोल नहीं कर पाया, लेकिन भारत एक विकासशील देश होकर कितना कंट्रोल किया। तो इस बात को दर्शाने के लिए ये तथ्य काफ़ी है कि Narendra Modi भारतीयों को लेकर कितने ज़्यादा उनके मन में ये भावना है कि हाँ, हम राष्ट्र के लोगों को कैसे आगे बढ़ाएंगे। और एक बात मैं आपको उसके साथ एक बात और मैं बताना चाहता हूँ कि Ram Mandir एक ऐसा मुद्दा है जो 70 साल से चला आ रहा है। कोरोना 2020 में आया है और ख़त्म भी हो जाएगा। Ram Mandir को यही लोग हैं ना जो लोग बोलते थे कि रामलला हम आएंगे, मंदिर वहीं बनाएंगे, तारीख नहीं बताएंगे। ये लोग टॉन्ट करते थे, तंज कसते थे। आज क्या हुआ? आज भाजपाइयों ने बोला कि रामलला हम आएंगे, मंदिर वहीं बनाएंगे और तारीख भी बताएंगे। और उस बातों को इन्होंने बोला। 2014 में ये लोग बोलते थे कि ये एक चुनावी एजेंडा है, Narendra दामोदर दास Modi सिर्फ इस बात को जनता को भुनाने के लिए सामने ला रहे हैं, Ram Mandir नहीं बनेगा। और ऐसे लोग जो राम और कृष्ण को काल्पनिक बताए हैं, ऐसे लोग, चाहे वो Sharad Pawar हो या Digvijay Singh हो या संसद में बैठकर कांग्रेस के तमाम ऐसे लीडर्स थे जो बोलते थे कि ना रामेश्वरम में राम सेतु है ना राम है, ये मिथ्या है, ये मिथक है, जो सुनी सुनाई स्टोरी है, कहानी है। ऐसे लोगों को तो तमाचा तब लगा था जब Ayodhya में वहाँ पर जब खुदाई चल रही थी तो उस खुदाई में प्राचीन Ram Mandir के अवशेष मिले थे, तो इन्हें समझ में आ गया कि हाँ, आज न कल हम लोग जिस दे, देश के अंदर जिस सच्चाई को, जहाँ से करोड़ों करोड़ हिंदुओं की भावनाएं आहत होती थी, उसके ऊपर हम राजनीति करके जय श्री राम का नारा हम सिर्फ इसलिए नहीं लगाते थे कि देश की जो तथा, देखिए हर एक मुसलमान को परेशानी नहीं है, कुछ मुसलमान ऐसे भी हैं जो चाहते हैं कि Ram Mandir बने, लेकिन वैसे मुसलमानों को जिनको कि वोट बैंक की राजनीति के लिए सिर्फ इस्तेमाल किया जाता है, वैसे मुसलमानों को जिनको सिर्फ इस बात को सिखा दिया गया है कि आप राष्ट्र का यदि विरोध करेंगे तभी आप सच्चे मुस्लिम हैं, वैसे लोगों के लिए एक गेम प्लान के तहत ये लोग कार्य कर रहे थे और ये लोग इस बात को दर्शाने का कोशिश कर रहे थे कि इन लोगों को हम साइडलाइन रखेंगे, हिंदुओं को बांट कर रखेंगे, और जब हिंदुओं को हम बांट कर रखेंगे तो ये जो माइनॉरिटी पीपल हैं ये लोग हमें वोट करेंगे, तो कहीं ना कहीं सत्ता के गलियारों में हम बैठे रहेंगे, हमारी हनक चलती रहेगी। Narendra Modi के रूप में एक ऐसा इंसान आया जिसने लोगों को सच्चाई से अवगत कराया, जिसने लोगों को बताया कि हिंदू और हिंदुत्व क्या है, जिसने लोगों को बताया कि बापू का सपना अगर राम राज्य का शासन था तो उस बापू को मानते हुए, महात्मा Gandhi को मानते हुए हम राम राज्य की स्थापना कैसे कर सकते हैं। अब हम एक बात बताइए कि पूरा देश महात्मा Gandhi को राष्ट्र संत मानता है, बापू मानता है, राष्ट्रपिता मानता है। उनका सपना है राम राज्य स्थापित करना। उनके अंदर उनकी जो मानसिक सोच है वो हमेशा बोलती है कि राम राज्य का जो शासन है वो सबसे आदर्श शासन था और भारत में वैसा ही शासन आना चाहिए। इसी के लिए उन्होंने दो लाइन बोला था कि रघुपति राघव राजा राम, पतित पावन सीताराम। ये महात्मा Gandhi जी ने जब साबरमती के जेल में वो थे तो वहाँ पर वो यही भजन गुनगुनाते थे। आप बोलते हैं कि हम Gandhi के पुजारी हैं, आप भाजपाइयों पर आरोप लगाते हैं कि भाजपाई कहीं ना कहीं Gandhi का सम्मान नहीं करते हैं, लेकिन उसी Gandhi के आदर्श राम राज्य को जब स्थापित करने की इस राष्ट्र में कोशिश की जा रही है तो आप तमाम मीडिया चैनलों के माध्यम से, आप तमाम ऐसे अफवाहों से, आप तमाम ऐसे षड्यंत्रों से कोशिश करते हैं राष्ट्र की जनता को इस बात को बताने का कि आज संविधान खतरे में है। अब हमें एक बात अब बताइए कि जिस राम राज्य की हम कल्पना करते हैं, जिस राम राज्य को हम आदर्श शासन मानते हैं, अगर उस राम की मूर्ति ही नहीं हो उनके जन्मस्थली में तो कैसा राम राज्य? बहुत ज़्यादा आवश्यक था, नितांत आवश्यक था कि राम राज्य की कल्पना करते करते सबसे पहले वैसे आदर्शवादी प्रभु श्री राम की मूर्ति का, वैसे प्रभु श्री राम के मंदिर का स्थापना हो, भव्य मंदिर बने।
और तमाम लोग जो आने वाले युवा पीढ़ी है, जो आने वाली पीढ़ी आएंगी, वो भी देखे कि भारत में कैसे राम राज्य चलता था। उसके लिए मंदिर बहुत आवश्यक था और हम लोग आभार प्रकट करते हैं प्रधानमंत्री जी का, जो वहाँ पर जाकर अपने कर कमलों द्वारा वहाँ पर भूमि पूजन करने का कार्य कर रहे हैं।
जी जी बिल्कुल, आपने प्रधानमंत्री Narendra Modi के बारे में जो बातें बताई, इससे एक आ, सवाल मेरे मन में और आया। Rahul Gandhi ये कह रहे हैं कि आ, चाइना प्रधानमंत्री Narendra Modi की जो छवि है वो देखकर वो ये सोच कर बैठ गया है कि ये अपनी छवि तो ख़राब नहीं कर सकते, इसलिए वो आक्रामक है और उसने ज़मीन हड़प ली है, लेकिन प्रधानमंत्री Narendra Modi अपनी छवि ख़राब नहीं करने चाहते, इसलिए वो कह रहे हैं कि नहीं हड़पी है। इस तरीके की बयानबाजी Rahul Gandhi कर रहे हैं। जो उनकी वीडियो सेशन आया होगा आपको पता होगा कि वो करंट अफेयर्स, हिस्ट्री और जो राजनीति है इस सब पर वो बात कर रहे हैं, क्योंकि मीडिया सच्चाई नहीं दिखा रहा और इतना इंटेलिजेंट देश में है नहीं कोई कि बता सके, इसलिए Rahul Gandhi ने अपना ये वीडियो जारी किया है। दो वीडियो आ चुके हैं, दोनों आपने देखा होगा किस तरीके से इससे पहले उन्होंने बताया कि विदेश नीति अच्छी नहीं है और आज उन्होंने बताया कि प्रधानमंत्री Narendra Modi की छवि के। लेकिन इससे पहले अगर बात करें तो Rahul Gandhi ने ही ये कहा था कि मैं प्रधानमंत्री Narendra Modi की जो स्ट्रेंथ है, उनकी ताकत है, वो है उनकी छवि, उसको मैं ख़राब करूँगा, उसको मैं बर्बाद करूँगा। इस पर आप क्या कहेंगे?
देखिए, मैं आपसे एक बात बताना चाहता हूं कि जब Rahul Gandhi इन विषयों पर चर्चा कर रहे हैं तो शायद Rahul Gandhi को एक बात का जानकारी नहीं है। मैं बात कर रहा हूं कि चाइना के साथ जो हुआ, चाइना ने जो भारत की वास्तविक जमीन हड़पी, डोकलाम का मुद्दा तो इन्होंने बनाया था। उसके बाद मैं आपसे एक बात बता रहा हूं कि आज जो हो, आज ये बोल रहे हैं कि चाइना आकर हमारी ज़मीन हड़प लिया है, हमारे रक्षा मंत्री वहां पर जाते हैं। Rahul Gandhi से अगर आप पूछिएगा, आप कंटिन्यूअस पांच बार बोलिए उनसे कि what is full form of L A C and L O C, और एक बार एल ए सी बोलिए, दूसरे बार एल ओ सी बोलिए, फिर L O C, L A C, L A C, L O C ऐसे करवा दीजिए तो उनको बोलने नहीं आएगा और वो बता नहीं पाएंगे कि इस एब्रीविएशन का फुल फॉर्म क्या है। उनको ये नहीं पता होगा कि लाइन ऑफ एक्चुअल कंट्रोल किसको बोलते हैं, लाइन ऑफ एक्चुअल कंट्रोल का मतलब क्या होता है और लाइन ऑफ कंट्रोल का मतलब क्या होता है। ऐसा इंसान देश के भौगोलिक स्थिति का चर्चा कर रहा है और Rahul Gandhi तो चाहे तो आज जो वो करते आए हैं आरटीआई में और सुप्रीम कोर्ट में एक पीआईएल, एक पिटीशन डालकर जा सकते हैं वहाँ पर अपने कुछ जो उनके इशारों पर और उनके घर के अगल-बगल मंडराने वाले तथाकथित रवीश कुमार जैसे पत्रकार हैं, इन लोगों को लेकर एलएसी पर चले जाएं, जाकर गलवान घाटी के पूरे स्थिति को देख लें, वहाँ के भौगोलिक स्थिति से रूबरू होकर वहाँ से एक वीडियो जारी करें तो देश की जनता भी आप पर विश्वास करेगी। लेकिन सच्चाई तो आपको ही पता है, आप कभी ये काम कर नहीं सकते हैं। आप करेंगे क्या? आप लोगों के मन में एक भावना से, एक सिर्फ दुर्भावना भरने का कोशिश कर रहे हैं आप सिर्फ पर, लेकिन इस बात को Rahul Gandhi साहब याद रखिए कि प्रधानमंत्री के दुर्भावना से आप ग्रसित हैं, देश के लोग नहीं। देश के लोग इस बातों को समझते हैं कि आज अगर हमारा देश सुरक्षित है, आज अगर हमारा देश किसी के हाथों में है जहां पर हम रात में सुकून की नींद सोते हैं, तो हमारे प्रधानमंत्री जब लाल किला के प्राचीर से भाषण देते हैं तो 130 करोड़ भारतीयों के मन में ये बात आता है कि कुछ हो या ना हो, लेकिन इतना जरूर है कि आज भारत सुरक्षित हाथों में है। Rahul Gandhi बोल रहे हैं कि Narendra Modi के छवि को हम खराब करेंगे। अरे भैया, आप अपने छवि को बना लीजिए। Narendra Modi के
सर, ये उन्होंने पहले बोला था, आज वो बोल रहे हैं कि चाइना ये बात समझ चुका है और छवि वो ख़राब नहीं कर सकते, इसीलिए वो कह रहे हैं कि जो छप्पन इंच की बात उन्होंने कही कि वो छप्पन इंच दिखाना चाहते हैं, इसलिए वो बता रहे हैं कि कब्जा नहीं हुआ है, जबकि चाइना ने कब्जा कर लिया है।
तो मैं वही बोल रहा हूँ ना कि Rahul Gandhi वहाँ पर जाएँ, Rahul Gandhi वहाँ पर जाकर अपने रिपोर्टर्स को ले जाएँ और वहाँ से वहाँ से लाइव वीडियो शेयर करें और बताएँ कि ये वास्तविक ज़मीन थी भारत की और यहाँ पर रहना था और यहाँ पर चाइना पहुँची हुई है। आपको मैं एक बात बताना चाहता हूँ कि चाइना अगर थोड़ा आगे बढ़ा था तो पाँच मई के पहले चाइनीज सेना जहाँ पर थी, आज भी भारत की सेना, अभी हमारे रक्षा मंत्री जी दो दिन पहले गए थे, वहाँ पर जाकर हुंकार भर कर आए हैं कि हमारे, अब इससे बड़ा आपको क्या चाहिए कि आपके देश का रक्षा मंत्री जहां पर विवादित जमीन है वहां पर जाकर खड़ा होकर सामने के शत्रु को आगाह कर रहा है कि अगर आप एक इंची भी जमीन को लेने की कोशिश करेंगे तो खबरदार, हम भले वसुधैव कुटुंबकम के नारे को श्रृंगार करने वाले लोग हैं, लेकिन हम अपना रक्षा कैसे करना है इस बात में विश्वास रखते हैं और हम आपको कभी भी आगे नहीं बढ़ने देंगे। आपको उस बात की चिंता नहीं है। हमारे प्रधानमंत्री जी वहाँ पर, उसके पहले Rahul Gandhi जी बोलते थे, प्रधानमंत्री के वहाँ दौरे से पहले Rahul Gandhi जी बोलते थे कि प्रधानमंत्री क्यों नहीं इस विषय पर बोल रहे हैं। प्रधानमंत्री जी ने देखा कि जहाँ पर जिस बात को बोलना है मैं वहीं पर उस बात को बोलूँगा। प्रधानमंत्री को ऐसा लगा कि अगर हमको इस गलवान घाटी के बारे में, विवादित भूमि के बारे में चर्चा करना है तो इसके लिए सबसे बढ़िया उपयुक्त क्षेत्र विवादित स्थल होगा, वहां पर हम जाएंगे और वहां से जाके हम चर्चा करेंगे। इस वजह से प्रधानमंत्री वहां पर जाते हैं और वहां से जाकर सिर्फ सेना को ही नहीं, देश के तमाम जनता को संबोधित करते हैं और बताते हैं कि हमारा स्टैंड क्या है। Rahul Gandhi का एक भी बार धन्यवाद ज्ञापन नहीं आता है उस चीज़ के लिए कि प्रधानमंत्री जी आप जाकर देश के जनता का, देश के सेना का उत्साहवर्धन कर रहे हैं और उन्हें बताने का कोशिश कर रहे हैं कि हाँ आप जो कर रहे हैं बहुत अच्छा कर रहे हैं। Rahul Gandhi कर क्या रहे हैं, जहाँ पर उन्हें कुछ अच्छा भी दिख रहा है, जहाँ पर Rahul Gandhi को दिख रहा है कि देश की जनता तो हमें बारंबार बारंबार हमारे गलतियों की वजह से, हमारे गलत नीतियों की वजह से हमको बैकफुट पर ढकेलते जा रही है, तो वहाँ पर कोशिश कर रहे हैं कि कहीं ना कहीं से हम प्रधानमंत्री को दोषी ठहराएं और प्रधानमंत्री को दोषी। आपसे एक बात मैं बताना चाहूँगा बहुत क्लियरली, Rahul Gandhi को भारत की तनिक भी चिंता नहीं है, Rahul Gandhi को देश के युवाओं की कोई भी चिंता नहीं है, Rahul Gandhi को भारत के विकास की कोई भी चिंता नहीं है, Rahul Gandhi को भारत के संस्कृति की कोई भी चिंता नहीं है। Rahul Gandhi को अगर चिंता है तो सिर्फ एक ही बात की कि किसी भी तरह से देश के गद्दी के सत्ता पर हम जाकर बैठ जाएं, और इसी वजह से उलुल जुलुल बयान रोज Rahul Gandhi देते रहते हैं और उसी का नतीजा है कि Modi जी तो बहुत दूर के बात हैं, आज देश का कोई युवा भी उनके बातों को कोई तवज्जो नहीं देता है। और आने वाले समय में अगर यही स्थिति रहा तो Rahul Gandhi का स्थिति रोड साइड रोमियो वाला हो जाएगा।